हेलो एवरीवन, चलिए आज करते हैं worksheet नंबर सत्रह, जिसकी तारीख है बारह अगस्त 2020 और सब्जेक्ट है Science, क्लास है टेंथ। बच्चों, इस worksheet में भी हम अपना विद्युत वाला चैप्टर कर रहे हैं। विद्युत वाले चैप्टर से एक worksheet हम पहले कर चुके हैं। अगर वो worksheet आपने नहीं की, उसको कॉपी में जल्दी से कर लो और समझ लो, क्योंकि अब जो हम worksheet करने वाले हैं वो फिर आपको समझ नहीं आएगी। ठीक है, तो आज की worksheet में हमने टॉपिक लेना है विभवांतर। ठीक है, इसको हम इंग्लिश में इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल भी बोल देते हैं। ठीक है, तो विभवांतर क्या होता है इसको हम जानेंगे। तो किसी धारावी धारावाही विद्युत परिपथ केंद्र बिंदुओं के बीच, ये केंद्र आएगा यहाँ पर, केंद्र बिंदुओं के बीच विद्युत विभवांतर को उस कार्य द्वारा परिभाषित करते हैं जो कि एकांक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लाने में किया जाता है। यानी कि ये जो है ना विभवांतर क्या है, वर्क डन है, कितना काम किया गया। ठीक है, क्या काम किया गया और किसके लिए किया गया? ये जो काम किया गया है वो एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक चार्ज को मूव करने के लिए, चार्ज को लाने के लिए जितना भी वर्क लगाया गया वो सब, वो क्या कहलाता है, विभवांतर कहा, कहा जाता है। ठीक है, विभवांतर जो होता है, अगर हम इसको इसके फॉर्मूले से जानें तो विभवांतर है किया गया कार्य, यानी कि W वर्क डन हो गया, और आवेश डिवाइडेड बाय आवेश, कार्य को भाग कर दिया आवेश से। आवेश के लिए हमने पिछली वीडियो में किया था कि आवेश को हम करते हैं किससे डिनोट, Q से। ठीक है, चार्ज को Q से डिनोट करते हैं। तो विभवांतर कैसे निकालेंगे, किया गया कार्य उसके नीचे जो आएगा आवेश। ठीक है, और जो फॉर्मूला बनेगा वो बनेगा V is equals to W upon Q। ठीक है, W हो गया काम किया गया जो, और Q हो गया चार्ज, आवेश। ठीक है, अब विद्युत विभवांतर का जो एसआई मात्रक होता है वो कहलाता है वोल्ट। ठीक है, आपने सुना भी होगा वोल्ट कितना वोल्टेज का है, कोई भी उपकरण है ना, तो ये वोल्ट जो होती है वो विभवांतर का एसआई मात्रक होती है। ठीक है, आपको याद रखना है। अब आते हैं ये जो वोल्ट है, अगर इसकी हमसे परिभाषा पूछी जाए तो हम क्या देंगे इसमें उत्तर, विद्युत धारावाही चालक के दो बिंदुओं के बीच एक कूलम आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने के लिए एक जूल कार्य किया जाता है, तो उन दो बिंदुओं के बीच विभवांतर एक वोल्ट होता है। मैंने एक वायर लिया और उस वायर में मैंने दो पॉइंट निश्चित कर लिए। इन दोनों पॉइंट्स के बीच में, ठीक है, चार्ज को मूव किया गया। चार्ज को मूव करने के लिए कितना कार्य किया गया, एक जूल।
और वो चार्ज कितना था? एक कूलम, ठीक है। तो एक कूलम चार्ज को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लाने के लिए कितना किया गया काम? एक जूल किया गया, ठीक है। तो इन दोनों बीच, इन दोनों बिंदुओं के जो बीच में विभवांतर होगा वो कितना होगा? वो भी होगा एक वोल्ट ही होगा, समझे? यानी कि एक वोल्ट बराबर होगा एक जूल कार्य, एक वोल्ट बराबर होगा एक जूल कार्य किसके लिए किया गया? एक कूलम चार्ज के लिए, ठीक है। अब अगर हम इसको फॉर्मूले के रूप में हम देखें तो ये आ जाएगा एक वोल्ट is equals to एक जूल डिवाइडेड बाय एक कूलम। और, और जिसके सिंबल्स हैं वो क्या होंगे? वन वोल्ट यूज़ किया है और वन जूल पर कूलम। अगर हम यहाँ पे कूलम की पावर माइनस वन लिख रहे हैं, इसका मतलब क्या है? वो डिनोमिनेटर में था, जूल के डिनोमिनेटर में था, इसलिए अगर जब हम उसको ऊपर लेके जाते हैं तो वो सी की पावर माइनस वन हो जाती है, ठीक है, समझे? ओके, नेक्स्ट चलते हैं आगे। विभवांतर की माप एक यंत्र द्वारा की जाती है और उसे वोल्ट मीटर कहते हैं। पिछले worksheet में हमने जाना था कि करंट को एक उपकरण से मापा जाता है, उस उपकरण का नाम क्या है वो आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। और वोल्ट मीटर को सदैव उन बिंदुओं से पार्श्व क्रम में संयोजित करते हैं जिनके बीच विभवांतर मापना होता है। जो भी दो बिंदु हमने लिए हैं और इनके बीच का हमें विभवांतर जानना है तो वोल्ट मीटर को भी यहीं पे कहीं प्लेस कर दिया जाएगा ताकि इन दोनों के बीच में जो विभवांतर आना है उसे हम मेज़र कर सकें, ठीक है। अब जो वोल्ट, ये जो नाम आया था वो किसके नाम से मिला हमें? वो था एक एलेसांद्रो वोल्टा थे, इटली के भौतिकी के वैज्ञानिक, फिजिक्स के वैज्ञानिक थे वो, उनके नाम पर ही विभवांतर का एसआई मात्रक वोल्ट रखा गया था, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं परिपथ के रूप, ठीक है। विद्युत परिपथ क्या होता है ये आप आठवीं क्लास से पढ़ते आ रहे हो बच्चों कि किसी विद्युत धारा के सतत तथा बंद पथ को विद्युत परिपथ कहते हैं। विद्युत परिपथ अगर कंटिन्यूअस चल रहा है, सतत चल रहा है और वो बंद भी है तो उसको विद्युत परिपथ कहते हैं। यदि परिपथ खुला होगा या कहीं से टूटा हुआ होगा तो विद्युत में विद्युत धारा का प्रवाह उस सर्किट में नहीं होगा, ठीक है। तो जैसे आप सर्किट का एक सिंबॉलिक डायग्राम दे रखा है ये, इसमें क्या क्या हुआ है देखो। सबसे पहले तो हमें एक वायर चाहिए कनेक्ट करने के लिए, और जो वो वायर होगी वो किसकी होगी? एक विद्युत सुचालक धातु की होगी, ठीक है। अब इसमें हमें बैटरी भी चाहिए, पावर सप्लाई देने की ज़रूरत है। अब ये बैटरी और सेल में क्या अंतर होता है? सेल होता है इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, एक छोटी लाइन एक बड़ी लाइन, लेकिन बैटरी में दो या दो से ज़्यादा सेल हो सकते हैं, ज़्यादा बड़ी बैटरी तो बीच में डॉट डॉट से इसको शो कर देते हैं, ठीक है।
तो ये हो गया हमारा बैटरी। और फिर एक उपकरण लगाया गया, यहाँ पे एक बल्ब लगाया गया, वो ऑन हो गया, तो इसका मतलब हमारा सर्किट ऑन है, हमारा सर्किट सही काम कर रहा है, कहीं से टूटा हुआ नहीं है। और यहाँ लगाया गया है एमीटर, जिसको करंट मापने के लिए बीच में लगाया जाता है सर्किट में। उसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है जिसको हम स्विच या की बोलते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। एक विद्युत परिपथ एक सेल अथवा बैटरी, एक प्लग, कुंजी विद्युत अवयव होते हैं। इसके अवयवों को एक तरीके से यहाँ समझाया गया है, प्रतीक भी बताए गए हैं, जैसे कि तार के लिए हम यूज़ करते हैं एक सिंगल लाइन और जॉइंट होता है तो इस तरीके से यूज़ करते हैं। प्रतिरोधक यानी कि रजिस्टर को इस तरीके से, सेल ऐसे करते हैं बैटरी के लिए। उसके बाद हमारी प्लग जो होती है, कुंजी जो होती है, स्विच जो हम बोलते हैं, उसको इस तरीके से, बल्ब के लिए ये वाला सिंबल यूज़ करते हैं और एमीटर और वोल्ट मीटर के लिए ये। इन दोनों में कोई खासा फ़र्क नहीं है, एमीटर में ए लिखा होता है, वोल्ट मीटर में वी लिखा होता है। क्वेश्चंस पे चलते हैं सीधा। यह कहने का क्या तात्पर्य है कि बिंदुओं के बीच विभवांतर एक वोल्ट है, ठीक है। अगर विभवांतर एक वोल्ट कहा गया है दो बिंदुओं के बीच तो उसका क्या मतलब होगा? तो इसका उत्तर आप यहाँ से लिख सकते हो कि एक विद्युत धारावाही चालक के दो बिंदुओं के बीच एक कूलम आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में एक जूल कार्य किया जाता है, ठीक है। इसको आप अच्छे से इसका फॉर्मूला भी देंगे, इसका सिंबल वाला फॉर्मूला भी देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत परिपथ आरेख में उपयोग होने वाले अवयवों के प्रतीकों को खींचिए, बैटरी, सेल, प्रतिरोधक, बंद, प्लग, ठीक है। तो इसमें से आप इस टेबल से ये सारी चीज़ें याद भी कर लीजिए और आगे तो बहुत काम आने वाली हैं ये सारी चीज़ें, आपको लर्न हो जाएगी, आप ये सारे यहाँ से लिख सकते हो। अगला क्वेश्चन है, उस युक्ति का नाम बताना है जो किसी चालक के सिरों पर विभवांतर बनाए रखने में सहायक होती है। तो ऐसे कौन से चालक हैं? हम यहाँ पे सेल यूज़ करते हैं, बैटरी यूज़ करते हैं, तो इसमें आंसर में यही आ जाएगा कि सेल या कोई बैटरी हम यूज़ कर रहे हैं या फिर कोई भी पावर सप्लाई अगर हम इसमें दे रहे हैं तो वो हो जाएगा कि उसकी वजह से विभवांतर बनाए रखने में सहायता होती है। फोर्थ क्वेश्चन है, खुले तथा बंद परिपथ में अंतर स्पष्ट करना है। तो इसको एक बार देख लेते हैं। ये है डायग्राम खुला परिपथ और बंद परिपथ। इसमें क्या होता है कि ओपन जो सर्किट होता है यानी कि खुला परिपथ जो होता है उसमें उसमें स्विच भी खुला होता है। आप देख रहे हो ना यहाँ पे स्विच खुला हुआ है, लेकिन अगर बंद परिपथ है तो उसमें स्विच इस तरीके से बंद होता है और बल्ब ऑन होता है, इसमें बल्ब ऑन नहीं होता है, ठीक है। तो आंसर देख लेते हैं, लिखना कैसे है।
आंसर को आप इस तरीके से लिख सकते हो कि बंद परिपथ में इसमें स्विच जो होता है बंद होता है, लेकिन खुले परिपथ में स्विच खुला होता है, ऑन नहीं होता, ऑफ होता है वो, ठीक है। खुला स्विच है तो इसका मतलब क्या है, स्विच ऑफ है। परिपथ में धारा का प्रवाह होता है, बंद परिपथ में तो धारा का प्रवाह होगा ही क्योंकि वो एक कंटिन्यूअस परिपथ हो जाएगा, सतत परिपथ हो जाएगा और वो बंद भी होगा। लेकिन अगर परिपथ खुला हुआ है कहीं से या फिर वो ब्रेक हो गया, कहीं पर टूट गया है, तो उसमें धारा प्रवाह होगा ही नहीं, ठीक है। और नेक्स्ट है, परिपथ पूरा होने के कारण उपकरण या बल्ब ऑन हो जाता है, लेकिन खुले परिपथ में क्या होता है कि परिपथ पूरा नहीं होता तो बल्ब भी ऑन नहीं होता। इसमें जो स्विच की स्थिति है वो इस तरीके की होती है, यानी कि स्विच जो होता है, हमारी की जो होती है वो बिल्कुल बंद होती है दोनों सिरों से, और यहाँ पर स्विच की स्थिति क्या होती है, स्विच खुला हुआ होता है, वो कनेक्टेड ही नहीं होता, और कनेक्टेड नहीं होता तो सर्किट भी पूरा नहीं होता, ठीक है। तो आई होप आपको ये समझ आया होगा। इस क्वेश्चन के आंसर में आपने वो पीछे जो हमने एक डायग्राम देखा था उसको भी नोट डाउन करना है अपनी कॉपीज़ में। बेटा worksheet को अच्छे से कंप्लीट करिए आप लोग और जल्दी से अपने टीचर्स को सबमिट करिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में जो कि आपकी नई worksheet की होगी। ओके बेटा, थैंक्स फॉर वॉचिंग।